हुलिफायर रेकी से आपकी लाइप के कुई भी डिसिजन अगर आपको ले रहा है आपको पता नहीं चल रहा है कि मैं क्या डिसिजन लूँ तो कैसे हम हुलिफायर रेकी की एक सिंपल टेक्निक से हम यस और नो आंसर ले सकते हैं जी हां आज के वीडियो में एक बहुत ही सिंपल टेक्निक शेर करने जा रहा हूं आपके साथ हुलिफायर रेकी की कि जिससे आप अपनी लाइप में कुछ डिसिजन लेने हैं यस और नो में तो वहाँ पर आप इस सिंपल टेक्निक का यूज कर सकते हूं दोस्तों हमारे लाइप में हम डेली कुछ न कुछ डिसिजन हमें लेना पड़ता है जैसे कि अगर बच्चों से रेलेटेर तो इस स्कुल में मैं जाओं या इड्मिशन कराओं या ना कराओं गुराजी में में या इंगलिस में में या हिंदी में में इसको पढ़ाओं स्टार्ड करूं या यह जोब मैं लों ठीक है यही पर इस परसंथ सर्था करों थिक कहadaब यह ना खाओं ओने कि भॉए सांच अब sigh में डेली खते हुआ ज़ेकिन एक हम कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार मैं कॉम सा रिसեղ को क्य Rabbi मीन इन बहुत ही फॉर्ट चला देते हैं अग्सां कि पार लोगों के इन्फुएंस होता है अपने आपकी कुद का इन्फुएंस होता है इसके लिए आपका हो लेकिन इसके लिए आपको फाइर एकी से से deeply connection होना जरूरी है कि कॉलिफायर एकी सीख कर आपको रेगिलरली सेल फिलिंग करके कॉलिफायर एकी से आपका डीप connection बनाना जरूरी है कि तब भी तो आपको अच्छी तरह से guidance दे पाएंगे तब भी तो आप उसका इंट्यूजन है सुन पाएंगे उसकी उससे connection आप एस्टाबलिस कर पाएंगे ठीक है तो सिंपल मेथड है कि मालने जिए कोई भी आपको decision लेगा ठीक है आपको पता नहीं दूर्पाय रेकी के सिंबॉल उसमें डालकर उसको सबसे पहले उस्टाबं की जो भी वाइब्रेशन एनरजी उसको दूर कर दीजी कम्रे को पूरी दर से चार्ज कर दीजी हुले पाएंगे बाजो में आप वपूर है या दिया है ठीक है वह आप जला सकते हैं अच्छा सा कि अपने आपको रिलेक्स कर दीजी और फिर होलिफायर एकी से जो प्रेयर होती है जो मैं स्टूर्ण को सिखाता हूं आप साहे तो अपने इसाफ से भी कर सकते हैं होलिफायर एकी का आवान करें इसको सभी सिंबॉल्स आप ड्रो करके इससे कनेक्शन बनाएं और सबसे पहले पांच या दस मिनिट अपने आपको व्लिफायर एकी हिंग दे दीजे ताकि आपकी एनरजी आपके वाइब्रेशन उस लेल पर बन जाए ताकि आप व्लिफायर एकी से डेपली कनेक्ट हो जाए इतना करने के बार जब आपको लगे आपको एक एक एसास हो कि अब आप बहुत एक गहरी शांती में चले जा गए हैं और आप व्लिफायर एकी से डेपली कनेक्ट हो चुके हैं उस समय जो भी आपका सवाल है आप व्लिफायर एकी के सामने रखें और उस समय आप अपने दोनों हाथ अभी मैं आप खड़ा हूं इसलिए नहीं निखा सकता हैं लेकिन दोनों हाथ इस तरह से रखेंगे अपने नीज पर गुटनों पर रखेंगे दोनों हाथ नीज पर रखेंगे और सुर्वाच में ही आप इंटेंशन रख दिजिए कि अगर आपका राइट हैंड उपर हो रहा है तो यस जवाब होगा और लेफ्ट हैंड उ उपर होगा और अगर नो अंसर होगा तो मेरा लेफ्ट हैंड उपर होगा इस तरह से आपको दोनों हाथ नीचे गुटनों पर रख देना है और अगर किस डिसिजन का जवाब है यस तो मेरा राइट हैंड उपर करना और अगर आप चाहते हैं कि मैं ये डिसिजन नो लो त कि आपका इंटेंशन इंपॉंटर्ट रखता है हर्चीज में अपोलिफायर एक इसे आपका डिसीजन आप जो डिसीजन लेना चाहते हैं क्या कंफ्यूजन है वो सब बताएंगे और उनको कहेंगे कि अगर जवाब हाँ है मेरा राइट हैंड उपर करवाईए और अगर जव राइट हैंड उपर हो रहा है या लेफ्ट हैंड उपर हो रहा है जी हां दोस्तों और एक बात ध्यान में रखिए किसी भी पूर्व दाणा लेकर ना बैठें क्योंकि आप पहले से ही चाहते हैं कि इसका जवाब यस आए तो चांसिस ज्यादा बनेंगे कि आपका जवाब यस आए कोई पूर्र धाणा लेकर ना बैठें इस प्रोसेस में समझ रहे हैं दूसरी बात कि आपको कहीं पर जोड़ जबजस्ती नहीं कर नहीं है यह प्रोसेस ऑटोमेटिकली नेच्रली होगी होलिफायर रेकी के गाइडन्स से होगी फिर से बता रहा हूं यह प्रोसेस नेच्रली होगी ऑटोमेटिक होगी फॉलिफायर रेकी के गाइडन्स से होगी इसमें आपका कोई भी एफोर्ट्स नहीं लगेगा समझने में कहना चाहता हूं अगर आप इन्वॉल हो रहे हैं आप एफोर्ट्स लगा रहे हैं आप पूर्व धात्ना लेकर बैटे हैं तो आंसर गलत आएगा ठीक है तो बैठे रहना है मन को शांद करके और और फिर अबज़र करना है कि आपका राइट उपर हो रहा है या लेप्ट हैन उपर हो रहा हूँ कि दोनों में से कुछ ने कुछ तो जरूर से होगा अगर पहली बार में नहीं हो रहा है तो दूसरी बार में करीब या तीसरी बार में तो जरूर से हो माइन में कन्फिजन नहीं रखना है पूर्व धाना नहीं रखनी है पहले से कोई डिसिजन लेकर नहीं बेटना है आपको कोई भी एफ़र्ट्स नहीं लगाने है तब इसका अंसर आपको मिलेगा जो कुछ भी है पूरे श्रद्धा बाव के साथ आपको ये प्रोसेस और फिर देखिए कमाल क्या बता है कि समझ रहें कि बहुत ही सिंपल बहुत इफेक्टिव टेक्निक है जब भी आपको इसका आंसर में जाए होली फायर एकी का देल से धन्यवाद करें इस तरह से जैसे जैसे आप डिसिजन लेते जाएंगे फिर देखे कि क्या हुरा है अगर आपके नवस्ति लेना सही होते जाता लाया है सकता की शायद' हो सकता है वह सबस्किंस के लिए आप यह सिंपल यूज़ कर सकते हैं sommes साथ ही साथ आपको यह टेक्निक क्यासी लगी आप मुझे बताएं और अगर आप यह टेखनिक कर रहा है इसका फाइदा मिल रहे तो भी मुझे कोमेंट बोक्स में पीशल में जरू से बताएं और अगर आप मुझसे horrifier रेकी यहां का सीख रेकोर्ड या एंजल थेरापी या NLP इस तरह के जो गोर्सिस है मेरे उसको अगर आप online most affordable price में वो भी lifetime support, certificate, recording के साथ अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप मेरा contact कर सकते हैं 9974-969080 की मेरा WhatsApp नमर आप मुझे message कर सकते हैं साथ ही साथ चैनल पर नहीं है तो जरू से subscribe कर लिजी उपर आई बटन पर और लाज्ट में कुछ वीडियो की लिंक भी आपको मिल जाएगी जैसे कि वालिफायर है कि फ्री जिबू सिंबॉल NLP सेल्फ इप्लॉसिस ठीक है एंजल फिरापी आकाशिक रेकोर्ड इस सब की वी